best laptop for online classes, अगर आप लगाते हो, आपके लिए laptop बताऊंगा 50,000 के बजड़ में, तो बात करते हैं सीधा, number 4 की, number 4 की बात करते हैं, लेकिन number 4 की बात करने से पहले, मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी, मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा, वो video acting के लिए best होने वाले अगर आ आपने offline काम करना है, जा classes बरह लगाने हैं, अगर आपने online classes लगाने हैं, आपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाले हैं, प्लस अगर आपने ऐसा creator काम करना, जा developer काम करना, programming करना, प्रोग्रामिंग करना हैं, उसके बाद भाई, अगर आपने कोई भी heavy software भी यूज करना आप easily normally कर सकोंगे, तो बात करते हैं सीधा number 4 की, number 4 की बात करें, number 4 पर यार मैंने रखा है MI Notebook Horizon को, अगर इस laptop की बात करो, सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी build quality, प्लस इसका design, वो बहुत जादा इसको suit करता है, प्लस MI brand है, प्लस भी अगर आपका काम ऐसा है कि आपको keyboard पे जादा काम करना पड़ता है, आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है, प्लस इसके display quality बहुत अगड़ी है, आपको HD plus web camera साथ में free of course देखने को मिलेगा, जो कि प्लस पर आजाता है, अगर आपने online classes लगानी है, आपके लिए, प्लस मैं आपक gaming वगारा भी करना जाते हो, आप कर सकते हो, आपको graphic card की बात करूँ, आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification की according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है, मैं आपको main specification बता देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं, तो यह डिस्प्ले की बातों को 14-inch full HD display मिल जाते हैं, जो कि anti-glate display प्रोसासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं, graphic card की बात करूँ, आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है, उप्रेणी इसनों की बातों को Windows 10 मिल जाते हैं, आप battery की बात करूँ, आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात करूँ, आपको 51,000 के budget में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाता है, तो यह मैंने आपको बता दिया, MI Notebook Horizon के, अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इस touch में एक minus point आजाता है, तो आप देख लेना, अगर आपको यह laptop जो है, वो सही लगता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपको कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है, अगर आपको इतने ही मतल़ सही लगती है, तो आप इसके और जा सकते हो, अगर आपको 8GB RAM नहीं सही, आप आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए, अगर आपको 32GB RAM चाहिए, तो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, अभी आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करो, number 3 पर यार मैंने रखा है, Acer Aspire 5 को, सबसे पहले मैं आपको ब बात करते हैं, हम स्पैसिफिकेशन की, तो यहाँ डिस्प्ले की बातों को 40 इंच 4 HD प्लस दिस्प्ले मिल जा दी, जो की आई प्लेस पैनल डिस्प्ले है, प्रोसेसर की बातों को आई 5 10th generation के साथ मिलता, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाते है, expandable आप कर सकते हो, पस आप SSD की speed बहुत slow होती है, ठीक है, अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो न, तो उसको यार, आदा गंटा, 40 minute ऐसे लगते हैं, लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप data ज़्यादा transfer करते हो, ग्राफिक आड़ की बात कर को मिल जाएगा, तो यहर, main specification मैंने आपको बता दिये, इस इस पायर 5 के भी, अगर मैं specification के recording देखा जो, तो बहुत ज्यादा सही है, भाई, आपको 45th हों के budget से लेके, 50,000 के budget तक ये laptop देखने को मिल जाते है, तो भाई, अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते ह कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करने है, तो भाई, मैं आपको recommend करना जाता हूँ, आपने 16GB RAM के minimum चाल जाना, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाला, अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो, comment section में comment कर सकते हूँ, जो मैं जोजे Instagram पर मैं सही कर सकते हूँ, यार मै range में Acer बहुत जादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बात करूँ, Acer Aspire 7 की, and मैं बात करूँ, Acer Nitro 5 की, सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आपको gaming design नहीं है, आपके लिए best होने बाला, Acer Nitro 5, sorry, पहले मैं घल तो बोली लगा था, आपके लिए best हो सकता है, Acer Nitro 5, आप जा सकते हो, Acer Nitro 5 के और वो बहुत जाता तगरा laptop है, तो अगर आपको gaming करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आप office work के लिए चाहिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करता है, दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं, तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती, तो 16 refresh rate यार average display होती है, इतना तगरा भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस चीज को आ जान में रखना processor की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपर grade आप कर सकतो 32GB तक प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 16504GB मिल जाता है, उप्रेणी सेस्टर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, प्लस आपको fingerprint वगार आप डिस्प्ले की बातों को 15.16 फ्लेस्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, आप पर सासर की बात करूं, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है, अपरेणी सेस्टर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, बैंटरी की बात करूं, आपको 6 hours का बैं इस से नीट्रो 5 देखने को मिल जाएगा, तो यहर में स्पैस्फिकेशन मैंने आपको दोनों ही लैप्टाप के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको लैप्टाप बता है, उनका प्राइस जो है, वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहर अगर आप एक्स्टा पी कर तो इस से इस पारफाइब आपके लिए बेस्ट डिल हो जगता है, इस प्राइस रेंज में शेर बहुत तकड़ा है, अगर आपका पुझेट 30,000 होता है, तो मैं आपको लिनोवो लैप्टाप के और जाने को कहा था, विकरण उतने प्राइस रेंज में लिनोवो बहुत त लेकिन अगर आपका बज़ेट 45,000 से लेगे 55,000 हो जाता है इस प्राइज रेंज में एसर लैप्टाप बहुत जादा तगड़े हैं तो यार अभी मैंने आपको टॉफ फोर लैप्टाप बता दिया जो कि आपके लिए पॉफएट डील हो जकता है अगर आप कोई भी हैवी स जाती है खहतम अगर आपको बिच्चे लगी यार वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना उनको भी कहातना की चाहँ को गदर सब्सक्राब वीडियो को दे लाइक और इस्त्वराइब प्रकू लिए फोलो लिंक अब गारा यारा को बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको जाटकोल नहीं मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडिको साथ तेंक्यू